ब्राइफेट्स की क्लासिफिकेशन को हम पढ़े थे और क्लासिफिकेशन के अंदर हमने सब्डिवीजिन हेपैटिक आपसिडा एड शब्डिवीजिन प्रापसिडा को अल्ड़ी पढ़ लिया है आज की लक्चर में हम बात करेंगे एंथोसिर आपसिडा की इंतों सिर trip को हम horn warts भी कहते हैं horn warts और यह काफ़ी different होते हैं from hepatic outsider and cryopsyda और वा different किस तरह से होते हैंAPE काफ़ी advanced होते है as compare to liver wats and wosses और वो advanced किस तरह से होते हैं advanced जो है उसका structure होता जब हम structure को detail में देखते हैं ताकि आपको पतर चल जाए हमने कहा कि they are slightly advanced then rapsida and hepatic obsida अगर हम इसके structure को detail में देखें तो इसके plant structure में जिस तरह से हमने अल्रेडी बात किया है दो generation पाई जाती है gametophyte और sporophyte gametophyte जो है वो outline में irregular होता है इसी तरह से इसके अंदर जो sporophyte generation है वो gametophyte generation के उपर depend नहीं करती आम तोर पे हम राइफाइट के अंदर देखते हैं कि sporophyte generation जो है वो अपनी nourishment और protection के लिए gametophyte के उपर depend कर रही हैं लेकिन इंथर से रॉपसिडा वो वाहित group है जिसमें ऐसा possible नहीं होता और क्यों नहीं होता है उसकी एक major reason है वो reason यह है कि sporophyte के उपर stomata present है stomata और stomata के साथ साथ इसके अंदर chloroplast present है और हम जानते हैं कि जब chloroplast हो और stomata हो तो क्या होता है वहाँ photosynthesis possible हो जाता है तो it means कि sporophyte जो है it can prepare its own food अपने खूद फूद प्रपेर कर सकती है यह generation तो यह independently भी survive कर सकती है यही वज़ा है कि अगर एंथर से रॉपसिडा में gametophyte generation totally decay कर जाए या dead हो जाए तब भी यह plant survive कर लेता है अपने sporophyte के मदद से so this is why we say that sporophyte is not dependent on gametophyte इसके अलावा इसके structure में जो खास बात है यह different बात है वो यह है कि इनके जो six organs है यानि कि enthridia and archigonia they are sunken into gametophyte यानि कि enthridia and archigonia जो है वो gametophyte अंदर से grow होके आ रहे होते हैं और क्योंकि हमने देख लिया कि sporophyte जो है इसके अंदर stomata present है इसके अंदर chloroplast present है characteristics present है और यही characteristics इसको land के ओपर survive करने में help करते हैं तो यह हमने देख लिया एक sporophyte और enthridia and archigonia को इसके इलावा एक और different चीज या आपके सकते हैं के advanced feature जो के present है anthocereopsida में वो यह है कि इनके अंदर में stematic tissues present होते हैं और यह कहां present होते हैं यह होते हैं at the junction of foot and capsule foot और capsule के दर्मयान में जो उनका जोड बनता है वहाँ यह present होंगे और इनका काम क्या है में stematic tissues जो है यह help करते हैं plant को grow करने में यानि के mastematic tissues continuously cells को add करते जाएंगे और इनकी मदद से होगा क्या कि sporophyte के अंदर नए नए cells आते जाएंगे और new cells के add होने से होगा कि ultimately यह होगा कि क्यूंके mastematic tissues के अंदर growth rate बहुत ज्यादा होते हैं यह fast growth rate होता है तो इसके result में जो sporophyte होगा उसकी length increase होती जाएगी और यही वज़ा है कि इस plant का structure है वो size में भी बड़ा होगा इसके अगर हम example देखें तो anthoceros इसके example है और यह anthoceros जो है वो पाकिस्तान के अंदर भी present है hilli areas में mostly आप इसको देख सकते हैं इस image के अंदर भी आप देख सकते हैं यह है anthoceros और जैसे के हमने बात की है इसके structure के अंदर के इसमें जो sporophyte है वो increase करते जाते है length में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी length जो है वो ज्यादा ज्यादा होती है और spores बनने का जो process है यानि के formation of spores, maturation of force और dispersal of spores इन तीनों processes में ऐसे होता है कि नए नए cells जो हैं वो maristomatic tissue से add होते जाते हैं sporophyte में एक image है मेरे पास और इसके अंदर आप अगर आप देखें तो आपको horn watch का structure दिखाया गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये area क्या है ये इसका foot region है इसके इलावा आप देख सकते हैं कि maristomatic tissues आपको दिखाये गए हैं जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि new cells produce होते जा रहे हैं और वो produce होके कहा जा रहे हैं वो sporophyte का हिस्सा बनते जा रहे हैं जबके sporophyte के अंदर आप देख सकते हैं कि spores produce हो रहे हैं और सिर्फ horn watch के case में ऐसे होता है कि sporophytic generation and gametophytic generation they both combine to make up the plant body normally जब हमने liver watch की बात की ती या mosses की बात की ती तो हमने कहा था कि plant body जो है वो gametophyte generation बना रही है लेकिन हम इस case में जाते हैं कि इसमें sporophyte generation जो है वो independently survive कर सकती है यही वज़ा है कि यह दोनों generations मिलके plant body बनाती है तो यह था हमारा आज का lecture anthoceropsida पे और इसके साथ ही हमारी जो classification है briophytes की वो complete हो जाती है आज के lecture को summarize कर लेते हैं आज हमने anthoceropsida को पढ़ा और anthoceropsida को हम hornmots भी कहते हैं हमने कहा कि यह slightly advanced है as compared to liverwats and mosses और वो advanced किस तरह से हैं वो इसका structure है और structure के अंदर हमने देखा कि इसमें जो gametophyte है वो irregular पाया जाता है यानि कि इसकी outline जो है वो irregular होगी इसके साथ साथ हमने देखा कि जो sporophyte है वो इसमें independently भी survive कर सकता है वो इसलिए क्योंकि इसके अंदर stomata और chloroplast present है वो अपनी food खुद prepare कर सकता है इसके इलावा sporophyte के ओपर एक layer होती है cuticle की और ये cuticle की जो waxy layer है ये इसको help करती है against water loss इसके लावा आज की lecture में हमने देखा कि हार्णवाट्स के अंदर में stomatic tissues present होते हैं और ये maristematic tissues जो है वो help करते है sporophyte generation को grow करने में और वो किस तरह से help करते हैं वो ऐसे help करते हैं कि जब भी spor producing region है वहाँ पे spor formation हो रही हो या spor maturation हो रही हो तो इन तीनों phases में sporophyte के ओपर new cells जो हैं वो add होते जाते हैं with the help of metastomatic tissues इसलिए sporophyte की जो length है वो for indefinite period of time increase होते जाती है इसके बाद हमने एक example देख ली जो कि है anthoceros और जैसे कि हमने इसके structure को discuss किया है इस image के अंदर आप इसको detail में देख सकते हैं